हैरانी की बात तो ये है की चुक्रेन आधे हत्यारों से रूस पर कांटर एटाक कर रहा है जलन्सकी ने साथ कहा है कि वो महिनों तक नाचो और अमारिकस से आने वाले हत्यारों का इंतिजार नहीं कर सकते क्योंकि रूस के तुफानी हमलों से एकीव परकबजे का खत्रा बहुत जादा बढ़ गया है और जून में ही पोतिन कुछ बड़ा कर सकते हैं इसका सबसे बड़ा इशारा जलंस्की के उस बयान के बाद मिला है जिसमें काउंटर अटैक की बात कही गई और यही जलंस्की ने ऐसी गलती कर दी है जिससे पोतिन को नई ताकत मिल गई है आखिर योक्रेन की ऐसी थ्या मजबूरी है कि भारी अथियारों की खमी के बाद जलंस्की का योक्रेन बूस पर आत्मिभाती काउंटर अटैक कर रहा है आखिरी जंक, मरिंग और मारिंग योक्रेन के जनरल किस दम पर दावा कर रहे हैं कि आठ तरफ से हो रहे योक्रेन के हमले रूसी सेना के चीतरे उड़ा देंगे आठ तरफ से काउंटर अटैक लेकिन डिफेंस एक्सपर्ट्स क्यूं दावा कर रहे हैं कि योक्रेन के भीश और काउंटर अटैक महज 15 दिन में रूस के तूफानी हमलों के सामने टिक नहीं पाएंगे रूस योक्रेन जंग को 15 महीने से ज्यादा का वक्त हो चुका है पिछले 13 दिनों में ही रूस ने पूर्वी, उत्तरी और दक्षनी योक्रेन के 10 शहरों पर 800 से ज्यादा मिसाईले दागी है अब तक रूस ने पूर्वी योक्रेन के 30 फीजदी इलाके पर कबज़ा कर लिया है जबकि पुतिन के रूस का टार्गेट है कि जल्द से जल्द योक्रेन के 15 फीजदी इलाके पर कबज़ा कर लिया जाए इसलिए रूस तीन हफ्तों से योक्रेन की राजधानी कियू समेद कुल दस शहरों पर भीशन हमले कर रहा है हालात ये हो गए हैं कि अमेरिका और नाटो के एर डिफेंस सिस्टम भी रूस के तूफानी हवाई हमलों के सामने ठिक नहीं पाए है भले ही अमेरिका और योक्रेन दावा करें कि उनके पैर्ट्रियट मिसाइल सिस्टम ने रूस की घातक इसकंदर और केंजल मिसाइलों को हवा में ही तबाह कर दिया है लेकिन ये भी सच है कि रूस ने Patriot Missile System समेट कई Air Defense System को तबाह कर डाला है अब ऐसे हालात में योक्रेन के पास दो ही रास्ते बचे हैं या तो रूस के सामने सरंडर करो या फिर रूस के कबजे में आए योक्रेनी एलाकों पर भीश और काउंटर अटैक करो योक्रेन को काउंटर अटैक करने में इसलिए भी बहुत देर हुई है क्योंकि नैटो और पश्चिमी देशों ने आखिरी मौके पर आकर भारी हत्यारों की सप्लाई काफी धीमी कर दी है ऐसे में जेलन्सकी के पास अब यही रास्ता बचा है कि वो रूस पर कम हत्यारों से ही हमला करें योक्रेन के जनरलों के साथ होई मीटिंग के बार जेलन्सकी ने रूसी सेना के उपर काउंटर अटैक का आदेश दी दिया है लेकिन खुद जेलन्सकी मानते हैं कि रूसी सेना पर काउंटर अटैक योक्रेन पर भारी पड़ सकता है जरा देखें अमेरिका के वॉल स्ट्रीट जनरल पर जेलन्सकी ने काउंटर अटैक को लेकर क्या कहा है योक्रेन के राश्टरपती जैलन्सकी ने वाल स्ट्रीट जनरल को दिये इंटर्व्यू में कहा है योक्रेन को पूरा विश्वास है हम रूस के खिलाब सफल काउंटर अटेक करने में काम्याब होंगे मुझे नहीं पता काउंटर अटेक कब तक चलेगा लेकिन योक्रेन इसे करने जा रहा है हमारी सेना तैयार है डेफन्स एक्सपोर्ट्स के मताबिक रूसी सेना पर योक्रेन का काउंटर अटेक उसके लिए सियोसाइड मिशन साबित होगा क्योंकि पुतिन के रूस ने बिछले पांच महीनों में जबरदस्त तयारी कर ली है इस वक्त हर महीने रूस लंबी दूरी की सत्तर से जादा हाईपरसोनिक मिसाईले बना रहा है जबकि रूस के पास रिजर्ब में साथ हजार टैंक मौझूद है जो योकरेन को पूरी तरह से कुचलने के लिए काफी है इसके अलाबा सुखोई और मिक सीरीज के साथ सौ से जादा फाइटर जेट और बॉमर योकरेन के शेहरों के चीथड़े उड़ा रही है ऐसे हालात में योकरेन का काउंटर अटैक वार एक्सपोर्ट की समध से बाहर है जबकि जैलन्सकी का मामना है कि अगर अभी रूसी सेना पर काउंटर अटैक नहीं किया तो रूस कुछ हफ्तों में ही राजदानी कीव पर भी कफजा कर लेगा अगर रूस के भीशन हमलों का इसी से अंदाजा लगा सकते हैं कि अकेले योकरेन की राजदानी कीव में 4000 से जादा शेल्टर और बंकर बनाये गए हैं ताकि रूस के तूफानी हमलों से योकरेन के लोगों को बचाया जा सके इस वक्त योकरेन में बंकर और शेल्टर भरे पड़े हैं हालात ये हैं कि कीव में कुछ महिलाओं और पुरुष बंकर में घुसने के लिए गड़गडाते रहे लेकिन बंकर के दर्वासे नहीं खोले गए जिसकी वज़े से रूसी मिसाइलों की चपेट में आकर सभी मारे गए जेलंस्की भी कीव में हुए इस दर्दनाथ सच को देख कर तहल गए चुन-चुन कर मार रहे हैं पोते पर्शा पर वी वस्तावको नगालनी बेस्पेकोवे पितान्य ज़र्त का रे-ाथा, ज़र्दनी का रहे हैं, हर्वासे का जोड़ ज़र आकर सब्सारा का मिन का देख कर रहाई हम्ले कर रहे हैं, रूस की पास नातो मिसाइलों की कमी है, और नाही अधिगाती रोंन आप जरर रूस के इन कामिकाजे यानि आत्मिगाती ड्रून की तस्वीरों को देखिए जिसे देखकर जैलेंस्की की रूह तक काप गई है हाल में आत्मिगाती ड्रून का रिमोट था में रूस के सैनिक के पीछे एक दो नई बलकि हजारों की संख्या में बेहद छोटे और घातक मार करने वाले ड्रून है ऐसा लग रहा है कि रूस के ये आत्मिगाती ड्रून सोनामी बनकर पूरे योकरेन को भस्म कर डालेंगे इस वीडियो में रूसी सैनिक ये बता रहा है कि रूस के ये मिनी ड्रून ना सिर्फ योकरेन के बड़े और घातक हमलों को तबाह कर सकते हैं बलकि बड़ी इमारतों की खिर्कियों से घुसकर पूरी इमारत को तबाह कर सकते हैं। हजारों की संख्या में मौझूद इन ड्रोन को देखकर ऐसा लग रहा है कि रूस योक्रेन पर आत्मगाती ड्रोन से मधुमक्यों की तरह हमला करने जा रहा है। इतनी भयानक संख्या में रूस के ये ड्रोन जेलंस्की के योक्रेन के लिए साक्षा काल साबित हो रहे हैं। अमेरिका के विदेश मंतरी एंटरी ब्लेंकन तक मान चुके हैं कि पुतिन का रूस बेहद ताकतवर है जिसकी वज़े से बेहद कड़ा मुकाबला जंग में हो रहा है। President Putin spent two decades trying to build Russia's military into a modern force with cutting-edge weaponry, streamlined command, and well-trained, well-equipped soldiers. The Kremlin often claimed it had the second strongest military in the world, and many believed it. Today, many see Russia's military as the second strongest in Ukraine. It's equipment, technology, leadership, troops, strategy, tactics, and morale, a case study in failure, even as Moscow inflicts devastating. आखिरी जंग, मरेंगे और मारेंगे। Zelensky इस बात से भी बेहत परिशान हैं कि योक्रेन को NATO का मेंबर बनाने में कुछ NATO देश जान बूच कर देदी करवा रहे हैं। Zelensky ने साफ कह दिया है कि अगर जुलाई 2023 तक योक्रेन को NATO में शामिल नहीं किया गया, तो फिर योक्रेन की हार और बधाली के लिए NATO के एकद्दिस और पश्चम के 50 देशों को मिला कर, कुल एक्क्यासी देश जिम्मेदार होंगे। इसी लिए Zelensky रूस पर अभी से काउंटर अटाक कर रहे हैं, ताकि NATO पर दबाव बनाया जा सके हैं। लेकिन Zelensky भी मानते हैं कि ये योक्रेन के लिए स्योसाइड मिशन है। योक्रेनी राश्रबती वॉलिडिमीर Zelensky ने कहा है, काउंटर अटाक के दोरान योक्रेन के बहुत से सैनिक मारे जाएंगे। लेकिन योक्रेन के पास काउंटर अटाक करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। Zelensky ने माना है कि काउंटर अटाक से कीव को बड़ा नुकसान हो सकता है। साथ ही Zelensky ने ये भी कहा है कि बश्चम से और हत्यार दिये जाते तो अच्छा लगता। लेकिन योक्रेन हत्यारों के लिए अब महीनों तक इंतजार नहीं कर सकता है। हम रूस की सेना पर काउंटर अटाक कर रहे हैं, अब जो होगा वो देखा जाएगा। चुन चुन कर मार रहे हैं पुतेट। वहीं दूसरी तरब पुतेट का रूस पूरी तयारी से काउंटर अटाक पर पलतवार कर रहा है। बखमूत में योक्रेन के 18 काउंटर अटाक रूस ने फेल कर दिये हैं। जबकि पूर्वी योक्रेन के 10 फीजदी इलाके पर हुए योक्रेन के काउंटर अटाक रूस को नुकसान नहीं पहुचा पाएं। रूस के राश्यपती फोतिन के प्रवक्ता तेमेत्री पेशको ने तो टूक एलान किया है कि रूस जब तक अपना लक्ष हासिल नहीं कर लेता है। तब तक रूस हमले करते रहेगा ना तो ना तो और ना ही अमेरिका योक्रेन को बचा पाएंगे। पाएंगी पाएंगी पिर्शनी पहुचा पाएंगे। पंद्रा महीने से ज्यादा की हो चुकी जंग में अब तक रूस के दो लाख दस हजार के करीब सैनिको कुमारने का दावा योक्रेन कर रहा है लेकिन ये भी सच है कि बखमूत में योक्रेन, नाटो और अमेरिका ने पूरी ताकत लगा ले लेकिन रूस ने उसके बावजूत बखमूत को ना सिर्फ बस्म कर दिया बलकि पूरवी योक्रेन के बड़े इलाके पर कबजा कर लिया है अब देखना होगा इस हैलन्स की काद मुगाती काउंटर अटाक रूस के सामने कब तक टिक पाता है